भारतीय शेयर बाजार में मंगलवार को भारी गिरावट के बाद बुधवार को रिकवरी देखने को मिली। सेंसेक्स और निफ्टी दो फीसद से ज्यादा रिकवर हुए। इस बीच मंगलवार तक शेयर बाजार में विदेशी निवेशकों की बिकवाली का सिलसिला बना रहा। मंगलवार को ही विदेशी निवेशकों ने बारह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की बिकवाली की। विदेशी निवेशकों की बिकवाली की वजह से मंगलवार को भारतीय करेंसी रुपए पर भी दबाव देखने को मिला। साथ में बॉन्ड यील्ड भी में भी गिरावट आई। बॉन्ड यील्ड फिर से सात फीसद के ऊपर पहुंच गई है। रुपया, बॉन्ड यील्ड, बाजार, तीन चीजें हो गई, तीनों पे बात करते हैं और विदेशी निवेशकों की वजह से हुई तो उन पर भी बात करते हैं। सर, चार सवाल। पहला सवाल, अब बाजार राजनीति को कैसे देख रहा है, क्या समझ रहा है?
अब शेयर बाजार की निगाहें किसी कंपनी के नतीजे पर नहीं बल्कि दिल्ली में चल रही बैठकों के ऊपर है और दिल्ली में दो बड़ी बैठकें इंडिया गठबंधन की और एनडीए की बैठकें हो रही हैं। बाजार ने आज सुबह एक तेज गिरावट देखी, एक झटके में तेज गिरावट देखी, जब उसे यह आशंका बनती दिखाई दी कि एनडीए की सरकार या नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बनने की संभावनाएं थोड़ी धूमिल सी पड़ती दिखाई दे रही, लेकिन इसके बाद बाजार में रिकवरी आई। अब यहां से भारतीय शेयर बाजारों को जो उन्होंने पिछले दस साल में नहीं देखा निवेशकों ने, उसके लिए तैयार हो जाना चाहिए। भारत की राजनीतिक कोलिएशन युग में गठबंधन सरकारों के दौर में वापस लौट आई है, जो हमने दो हज़ार चौदह से पहले तक देखा था। सबसे लंबा समय भारत के इतिहास में कोलिएशन सरकारें रहीं और संयोग की बात यह कि भारत के इतिहास में इन्हीं गठबंधन सरकारों ने सबसे बड़े आर्थिक सुधार भी किए हैं। भारत के जितने आर्थिक सुधार आए वो सब इन गठबंधन सरकारों से ही निकल कर आए। तो अब भारतीय बाजार रोज इन बैठकों के घट के घटनाक्रम को देखेगा और करीब से समझेगा। अगर आप निवेशक हैं तो वॉलेटिलिटी के लिए, उतार चढ़ाव के लिए अपनी पीठ और अपने और और अपने अप, अपने अपनी तैयारियों को मजबूत कर लीजिए, क्योंकि बाजार में अब आने वाले समय में में, में कम से कम अगले एक डेढ़ महीने तक तेज उतार चढ़ाव रहेगा राजनीतिक गतिविधियों के तौर पर। अब एनडीए की सरकार किस तरह बनेगी, चंद्रबाबू नायडू और नीतीश कुमार किस तरह की, की शर्तें रखेंगे, बिना शर्त समर्थन देने को वो शायद ही राजी हों। उनकी शर्तों के बाद एनडीए सरकार के रिफॉर्म एजेंडे का क्या होगा, क्या कोई कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आएगा, उस प्रोग्राम के तहत जो बड़े कार्यक्रम थे उनका किस तरीके का घटनाक्रम होगा, ये सारी चीज़ें वापस राजनीति में आ गई हैं और ये एनडीए सरकार के काम करने को, स्थिरता को प्रभावित करेंगी। ये तो एनडीए कैंप की बात हुई, जहां नई सरकार बनाने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। प्रधानमंत्री ने इस्तीफा दिया है, नई सरकार के के शपथ ग्रहण की, की, की तारीखें दे दी गई हैं, लोकसभा भंग कर दी गई है, नई लोकसभा को को अधिसूचित किया जाएगा चुनाव आयोग की तरफ से। दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन की बैठक भी होनी है, जहां भी पर्याप्त और बराबर तैयारियां हैं। जो बाहर के दल हैं जिनके पास अच्छी ताकत है, किंग मेकर्स हैं, वो किस तरफ जाएंगे यह भी देखना होगा। इस उथल पुथल के बीच बाजार ऐसे ही डामाडोल होता रहेगा। फिलहाल बाजार अब कॉर्पोरेट फंडामेंटल्स, इकोनॉमी के फंडामेंटल्स से ज़्यादा पॉलिटिकल मूवमेंट्स पर, पॉलिटिकल सेंटीमेंट्स पर चलेगा और उसे करीब से देखेगा। इस बात की, आ, की संभावना है कि ये राजनीतिक धूल को, इस राजनीतिक उठापटक को, फिलहाल तात्कालिक उठापटक को सेटल होने में जब तक सरकार का बहुमत साबित नहीं हो जाता सदन में, तब तक इतना समय लगेगा। लेकिन बाजार में अगर आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं, मीडियम टर्म निवेशक हैं, तो ध्यान रखिए कि कोलिएशन सरकार है। आने वाले समय में बाजार सरकार के फैसलों की परिस्थितियां लगभग वैसी नहीं होंगी जैसी परिस्थितियां हमने पिछली बार मेजॉरिटी की या पूर्ण बहुमत वाली राजनीतिक भारतीय जनता पार्टी की सरकार में देखी थी।